अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ आफीना परवीन। आज हम आपको रेसिपी देने वाले हैं बेसन poha.
besan poha आसानी से और एक अलग अंदाज में वेरी हेल्दी एंड टेस्टी के साथ आपके सामने प्रेजेंट करेंगे।
वैसे भी हमारे शरीर के लिए poha बहुत फ़ायदे की चीज़ है। उसके साथ हमने बेसन को भी ऐड किया है। नाश्ते में poha खाने के फ़ायदे जानकर सप्ताह में दो बार इसे आप ज़रूर खाएंगे। इसलिए हमने सोचा कि रेसिपी के साथ आपको इसके फ़ायदे भी बताएंगे। प्लीज़ आप इसे बिना स्किप किए वॉच करें। अगर आप हमारे चैनल में नए हो तो लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। चलिए रेसिपी देखें। पहले हम पोहे में पानी डालकर एक से दो बार अच्छे से धो लेंगे ताकि जो भी गंदगी है बाहर निकल जाए। पानी में धोने के बाद इसे पाँच मिनट के लिए इसे भिगो के रखेंगे। हमने एक बाउल में हंड्रेड ग्राम बेसन डाला है। बेकिंग सोडा डालेंगे चुटकी भर और उसके अलावा नमक डालेंगे स्वाद के अनुसार। प्याज डालेंगे टू टेबलस्पून। प्याज को बारीक काट कर डालना है। बारीक कटी हुई हरी मिर्च डालेंगे वन टीस्पून। हरा धनिया डालेंगे वन टेबलस्पून। और उसके अलावा टमाटर डालेंगे। टमाटर को बारीक काट कर डालना है। पानी डालकर इसका एक बैटर बनाएंगे। अब देख सकते हैं अब ये थोड़ा सा गाढ़ा है और थोड़ा सा पानी डालकर इसका पतला सा एक बैटर बनाएंगे। अगर बात करें बेसन खाने के फ़ायदे तो इसमें कई पौष्टिक तत्व होते हैं, जैसे कि आयरन, प्रोटीन, विटामिन, फाइबर। तो ये सेहत के लिए बहुत फ़ायदे हैं। देखिए इस तरह सा एक पतला सा एक बैटर बनाना है इस बेसन का। हमने गैस ऑन करने के बाद पैन रख दिया है। पैन में वन टीस्पून ऑयल डाला है। ऑयल गर्म होने के बाद जो हमारा बेसन का बैटर है वो डाल देंगे। बेसन का बैटर डालने के बाद इस तरह से इसे फैलाएंगे, जैसे कि बेसन चीला होता है ना, उस तरह का डालना है। जो हमारा चीला है ना उसे मोटा ही रखेंगे, पतला नहीं डालना है। आप चाहे ऊपर से ऑयल भी डाल सकते हैं। दो मिनट के लिए इसे ढक देंगे। चलिए दो मिनट हो चुके हैं, इसमें बबल्स आने लगे हैं। अब इसे हम इसे पलटना है। बेसन तो सेहत के लिए बहुत फ़ायदे की चीज़ है, वहीं दूसरी ओर अगर इसे ज़रूरत से ज़्यादा लिया जाए तो फ़ायदे की जगह नुकसान भी हो सकता है। इसे पलटने के बाद एक मिनट के लिए फिर से इसे ढककर इसे पकाएंगे, मतलब इसे सेकेंगे एक मिनट के लिए।
चलिए एक मिनट हो चुके हैं। अब हम इसे एक बर्तन में निकाल देंगे गैस को बंद कर देने के बाद। तो हमारा बेसन चीला तो बन गया। अब हम poha बनाएंगे। चलिए हमने गैस ऑन करने के बाद कढ़ाई रख दिया है। कढ़ाई में ऑयल डालेंगे। ये थ्री टेबलस्पून ऑयल है। राई डालेंगे। राई डालने के बाद हाफ टी स्पून जीरा डालेंगे।
राई जीरा भूनने के बाद पाँच टेबलस्पून प्याज डालेंगे। मतलब है छोटे कप से हमने प्याज लिया है, इसे बारीक काट कर डाला है हमने।
एक मिनट प्याज को चलाते हुए फ्राई करेंगे। और उसके अलावा वन टेबलस्पून हरी मिर्च डाला है हमने। हरी मिर्च को हमने बारीक काट कर डाला है। अगर आप ज़्यादा तेज़ खाना पसंद करते हैं तो और भी ज़्यादा हरी मिर्च ऐड कर सकते हैं। और उसके अलावा वन टेबलस्पून करी पत्ता डालेंगे। आप चाहे इसे बारीक भी काट कर डाल सकते हैं। हमने गैस को लो फ्लेम ही रखा है। चलिए हमारी प्याज फ्राई होने तक बेसन चीले को पीसेस में काट लेंगे। इस तरह से हमने काट लिया है। आप चाहे और भी ज़्यादा बारीक काट सकते हैं। हमारी प्याज फ्राई हो चुकी है। हल्दी पाउडर डाला है हमने। जो हमारे बेसन के पीसेस हैं वो डाल देंगे बेसन चीले के। नमक डालेंगे स्वाद के अनुसार। अब हम भीगे हुए पोहे डाल देंगे। पोहे डालने के बाद इस तरह से अच्छे से मिक्स करेंगे। मिक्स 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 मिक्स। नाश्ते में पोहे खाने के बहुत सारे फ़ायदे हैं। आपके शरीर में अगर आयरन की कमी हो तो poha खाने से इसकी कमी भी दूर हो जाती है। पोहे में ढेर सारी मात्रा में आयरन पाया जाता है। छोटे बच्चे ज़रूर खाना चाहिए जिसको उनके शरीर में हीमोग्लोबिन की मात्रा बढ़ा सके। पोहे में विटामिन मिनरल्स बहुत सारा पाया जाता है।
नाश्ते में आप इसे खाने से दिन पूरा एक्टिव रह सकते हैं।
हमने पोहे को दूसरी तरफ शिफ्ट किया है। गैस ऑन करने के बाद हमने पैन रखा है। पैन में ऑयल डालने के बाद मूंगफली को फ्राई किया है। चलिए एक बार चेक कर लेंगे। हमारे पोहे गर्म हो चुके हैं। अब हम इसमें हरा धनिया डाल देंगे। हरा धनिया डालने के बाद मूंगफली डाल देंगे। अगर आप डाइट में हो तो मूंगफली मत डालिए।
देखिए हमने कितने आसानी से।
Very healthy and tasty breakfast बनाया है। आप भी इस रेसिपी को ट्राई कीजिए। सप्ताह में दो बार या तीन बार आप ज़रूर से ट्राई कीजिए। पोहे से जुड़े हुए और भी रेसिपी आपके लिए हम शेयर करते रहेंगे। आपको हमारी रेसिपी अच्छी लगी, यूज़फुल हो तो लाइक एंड सब्सक्राइब करके हमें सपोर्ट कीजिए, ताकि आने वाले लेटेस्ट रेसिपी आपको सबसे पहले पहुंचे। चलिए अगली वीडियो में हम ज़रूर मिलेंगे। जब तक के लिए अस्सलाम वालेकुम, अल्लाह हाफिज़।